Hi friends, कैसे हैं आप सब? आप सभी का बहुत welcome है S.A. Classes में। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है five year plan MCQ और आज हम Part-4 में हैं। ओके, Part-3 तक मैंने आपको five year plan MCQ में बहुत सारे क्वेश्चंस बताए हैं जो मैंने आपको बोला कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके समझ के लिए भी। ओके, तो चलिए अब हम आगे के और भी बहुत सारे क्वेश्चंस देखते हैं जो एग्जाम में हमें हेल्प करेंगे। क्वेश्चन स्टार्ट करने के पहले आपको यहाँ का रूल पता है कि आपको देखते देखते टेस्ट भी देना है। ये आप कैसे करेंगे? अगर आपको आंसर्स आते हैं, मैं ऑप्शन बोल दूं उसके बाद, तो आपको वीडियो को पॉज करना है और आंसर को कमेंट करना है, फिर मेरे आंसर से मैच करेंगे। इससे एग्जाम के लिए आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा और आप समझोगे भी कि आप किस पोजीशन पे हो अभी सब पढ़ने के बाद। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज की क्लास शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, which educational institution was set up during the first five year plan? First five year plan जब हो रहा था तो उस टाइम पे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट सेटअप हुआ था, तो कौन सा एजुकेशनल इंस्टीट्यूट सेटअप हुआ था? ये मैंने अपने five year plan MCQ के फर्स्ट पार्ट में भी आपको समझाया था, कितने सेटअप हुए थे वो भी समझाया था। अगर आपको याद है तो आप वीडियो को पॉज करके आंसर को कमेंट करें, पहले ऑप्शन सुन लें। ऑप्शन है A Indian Institute of Science, B Jawaharlal Nehru University, C Indian Institute of Technology या डी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। दोस्तों आंसर को कमेंट करिए और कितने सेटअप हुए थे अगर वो भी याद है तो उसका भी आंसर कमेंट करिए। वैसे मैं आपको आंसर बता दूं, सो इसका आंसर होगा सी, यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। कितने सेटअप हुए थे? पाँच। पाँच Indian Institute of Technology first five year में सेटअप किए गए थे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the focus of the second five year plan? जब सेकंड five year plan हो रहा था तो उसका फोकस किस चीज़ पे था? ऑप्शन है A irrigation, B service sector, C public sector या डी एग्रीकल्चर। दोस्तों मैंने ये आंसर आपको बहुत सारे जो हम पार्ट्स कवर कर चुके हैं उसमें बताया है, तो आपको इसका आंसर आना चाहिए। ठीक है, सो आंसर को जल्दी से कमेंट करें वीडियो पॉज करके। दोस्तों आंसर देने की कोशिश करें, अगर आपको आंसर नहीं भी आता है तो लॉजिक यूज़ करके थोड़ा सा दिमाग लगा के आंसर दें। ठीक है, इससे क्या होगा, आपका एग्जाम के लिए कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। सो दोस्तों इसका आंसर होगा सी, यानी कि पब्लिक सेक्टर। पब्लिक सेक्टर यानी कि इंडस्ट्रीज, इन सब के ऊपर फोकस किया गया था सेकंड five year plan में। ठीक है, फर्स्ट five year plan में किसमें फोकस किया गया था? तो वो था एग्रीकल्चर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
फिर थर्ड नंबर क्वेश्चन है, which statutory body of higher education was set up in the first five year plan. First five year plan में कौन सी हायर एजुकेशन की स्टैट्यूटरी बॉडी, स्टैट्यूटरी बॉडी का मतलब होता है जो लॉ जिसे मेंटेन करती है रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ, तो कौन सा हायर एजुकेशन सेटअप हुआ था? ऑप्शन है A university grants commission, B medical council of India, C all India council of technical education, D national council for teacher education. दोस्तों फटाफट आंसर करिए वीडियो को पॉज करके और मेरे आंसर से मैच कर ले। सो आंसर होगा ए, यानी कि university grants commission. University grant करने वाली कमीशन सेटअप हुई थी फर्स्ट Five year plan में, हायर एजुकेशन स्टैट्यूटरी बॉडी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which economic model was followed in the second five year plan. Second five year plan में कौन सा इकोनॉमिक मॉडल फॉलो किया गया था? दोस्तों फर्स्ट Five year plan में कौन सा था, ये पूरा चार तक मैंने आपको बताया था अपने पार्ट वन MCQ या पार्ट टू में, ठीक है। तो आप वो सब वीडियो ज़रूर देखें, आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझ में आएंगे और एग्जाम में जैसा कि आप देख रहे हैं सेम क्वेश्चन आपको घूर घूर के मिल जाएंगे, ठीक है। ऑप्शंस हैं A Romer growth model, B production possibility frontier, C classical model या डी महलानोबिस मॉडल। सो दोस्तों सेकंड Five year plan में कौन सा इकोनॉमिक मॉडल फॉलो किया गया था? तो वो है डी, यानी कि महलानोबिस मॉडल, ठीक है। पूरा नाम क्या है? प्रशांत चंद्र महलानोबिस मॉडल, जो कि 1953 में सेटअप हुआ था। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने के पहले मैं आपको एक बार बता दूं कि अगर आपको इस चैप्टर से रिलेटेड नोट्स चाहिए या फिर और भी इसके रिलेटेड नोट्स चाहिए तो आप ज़रूर मुझे मेल करें, कमेंट करें या फिर व्हाट्सएप पे मैसेज करें। सारी इन्फॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है आपको। नोट्स, इसके बाद जितने भी इससे रिलेटेड चैप्टर आपके एग्जाम में आने वाले हैं, MCQ notes, PDF notes, classroom notes, वो सब कुछ मैं आपको देने की कोशिश करूँगी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which year were plan holidays for the Indian economy. Indian economy में प्लान हॉलीडेज कौन सा था? प्लान हॉलीडेज का मतलब क्या हो गया कि उस टाइम पे हमने कोई भी प्लान एक्सेप्ट नहीं किया था। ऑप्शंस हैं A 1966 to 1969, B 1965 to 1968, C 1967 to 1970 या डी 1964 टू 1967। सो दोस्तों इसका आंसर होगा ए, यानी कि 1966 टू 1969। इस टाइम पे इंडिया में प्लान हॉलीडेज चल रहा था, मतलब इस टाइम पे कोई भी प्लान एक्सेप्ट नहीं किया गया था, ठीक है। तो प्लान एक्सेप्ट नहीं किया गया तो इस टाइम पे एनुअल प्लान चल रहा था, यानी Five year plan नहीं चलकर एनुअल प्लान, हर साल का प्लान चल रहा था, यानी 1966 टू 67, फिर 67 टू 68 एंड 68 टू 69। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, Six number, which of the following not a reason for plan holidays to be executed in India? India में जब Five year plan चल रहा था तो इनमें से कौन सा ऑप्शन नहीं है जिसके वजह से प्लान हॉलीडेज को लेना पड़ा, ठीक है। मतलब इसमें तीन ऑप्शन सही है, एक ऑप्शन गलत है। नो या नॉट जब क्वेश्चन में आ जाए तो हमें उस क्वेश्चन को दो बार पढ़ के कंफर्म हो जाना चाहिए। ऑप्शंस हैं A war, B lack of resources, C increase in inflation, D increase in imports. War यानी लड़ाई के वजह से, B lack of resources, resources की कमी हो गई थी, सी इंक्रीज इन इन्फ्लेशन यानी महंगाई में बढ़ोतरी हो गई, या D increase in import, import का मतलब क्या होता है? आयात, आयात में बहुत ज़्यादा बढ़ावा हो गया था। सो, दोस्तों इसका आंसर होगा डी यानी कि increase in imports. Increase in imports reason नहीं है, मतलब रीज़न क्या है? वॉर, लैक ऑफ रिसोर्सेज और इंक्रीज इन इन्फ्लेशन। इन सब की वजह से हमें Five year plan हम अडॉप्ट नहीं कर पाए, हमें एनुअल प्लान पे जाना पड़ा था। फिर सेवन नंबर क्वेश्चन है, who was the prime minister of India during the fourth five year plan? जब फोर्थ Five year plan चल रहा था उस टाइम पे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर कौन थे? ऑप्शन है A Indira Gandhi, B Manmohan Singh, C Narendra Modi या डी अटल बिहारी वाजपेयी। दोस्तों सबसे फर्स्ट प्लान के टाइम प्राइम मिनिस्टर मैंने आपको बताया था कौन थे, तो जवाहरलाल नेहरू जी, ठीक है। इसके बाद यानी कि फोर्थ Five year plan में कौन थे? सो फोर्थ Five year plan में थी इंदिरा गांधी जी, ठीक है। सो इसका आंसर होगा ए यानी कि इंदिरा गांधी जी। आप लोग मेरे आंसर से मैच करें और अपना आंसर ज़रूर कमेंट करें। ये कमेंट करने से क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। और दोस्तों लास्ट में मुझे बताना ना भूले कि टोटल आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही दिए हैं, ठीक है। और अगर गलत हो रहा है आंसर तो आपको बिल्कुल भी डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। आप पहले चैप्टर को अच्छे से रिवीजन करें, फिर वापस से सेम सॉल्व करें और सेम कमेंट करें एंड तब देखें कि आपका कितना समझ में आ रहा है, ठीक है। और अगर आपको कहीं भी दिक्कत हो कुछ समझने में तो आप एकदम इंस्टेंट मेरे पास आके पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, सारी इन्फॉर्मेशन आपको दी हुई है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which war took place during the fourth five year plan? जब फोर्थ Five year plan चल रहा था तब कौन सी लड़ाई लगी थी? ऑप्शंस है A Kargil war, B Bangladesh liberation war, C Indo Pakistan war या D both B and C यानी कि Bangladesh liberation war and Indo Pakistan war. So कौन सा लड़ाई उस टाइम पे लगा था? सो, दोस्तों जब फोर्थ Five year plan India में लिया गया था तो उस टाइम दोनों वॉर चल रहा था, यानी कि Bangladesh liberation war and India Pakistan war, मतलब इसका आंसर होगा D both B and C, दोनों ही लड़ाई उस टाइम पर चल रही थी।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which five year plan saw the devaluation of the Indian rupee? किस Five year plan में इंडियन रुपी का डीवैल्यूएशन फर्स्ट टाइम देखा गया था? ठीक है, डीवैल्यूएशन का मतलब हुआ कि पैसा का जो वैल्यू था ना वो गिरने लगा था। पहले इंडिया का पैसा का वैल्यू बहुत था, ठीक है, डॉलर इतना महंगा नहीं था, लेकिन कुछ रीज़न की वजह से, क्योंकि हमारा इंपोर्ट बहुत बढ़ने लगा, हमने प्लान के तहत लोन ले लिया, जिसके वजह से हमारा इंडियन रुपी का वैल्यू गिरने लगा। सो जब इंडियन रुपी का वैल्यू गिरने लगा तो इंडिया में महंगाई बढ़ने लगी, ठीक है। तो किस टाइम पे हमने इंडियन रुपी का डीवैल्यूएशन देखा, किस ईयर से? सो ऑप्शन है A first five year plan, B second five year plan, C third five year plan या D fourth five year plan. दोस्तों अगर आपको इंडियन रुपी के बारे में डिटेल्स में जानना है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं, मैं आपको उसके ऊपर भी वीडियो दे दूंगी। सो, इसका आंसर होगा सी, यानी कि थर्ड Five year Plan से हमने इंडियन रुपी का फर्स्ट टाइम डीवैल्यूएशन देखा, यानी कि 1966 में। ओके, फिर next and last question, ten number question. Ten number question start करने के पहले मैं आपको फिर बता दूं, अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप मुझे मैसेज करें, कमेंट करें, मेल करें, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। कोई भी तरीके का दिक्कत हो कोई क्वेश्चन समझने में तो उसके लिए भी आप मुझे मैसेज कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको classes चाहिए उसके लिए भी आप मुझे पूछ सकते हो। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं। Which research institute established during the second five year plan? Second five year plan में कौन सा रिसर्च इंस्टीट्यूट इस्टेब्लिश हुआ था? ऑप्शन है A institute of economic growth, B Tata institute of fundamental research, C centre for economic and social studies, D council of scientific and industrial research, यानी कि Indian of integrative medicine. So दोस्तों इसका आंसर होगा बी, यानी कि Tata institute of fundamental research. ये सेटअप किया गया था कब? सेकंड Five year Plan में। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। नोट्स चाहिए तो उसके लिए भी आप मुझे कमेंट या मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर दें क्योंकि अभी आपको बहुत सारे MCQ और चैप्टर मिलने वाले हैं। Thank you friends, bye.